हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त Nadeem Haidar. इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि क्या सिविल सूट के अंदर जहां एक से ज़्यादा प्लेंटिफ हैं, उस केस में क्या एक प्लेंटिफ दूसरे प्लेंटिफ को ये अथॉरिटी दे सकता है कि क्या कि वो उसके जगह पर कोर्ट में अपीयर हो जाए। एग्जाम्पल के तौर पे अगर बात करें, ए बी सी ये तीन प्लेंटिफ हैं एक सूट के अंदर, जिन्होंने तीनों ने डी पर मुकदमा किया हुआ है। डी डिफेंडेंट है, ए बी सी ये प्लेंटिफ हैं तीन। अब सपोज़ करिए जो सी है वो बहुत ज़्यादा बिज़ी रहता है अपने बिजनेस में, अब उसके पास टाइम नहीं रहता कि वो कोर्ट में अपीयर हो सके तारीख पर, डेट पर, या प्रोसीडिंग में और किसी तरह से कोई हिस्सा ले सके, कोई एक्ट कर सके, या कोई अपना तर्क या अपनी तरफ से जो है कोई किसी तरह से जो डिफेंडेंट है उसका जवाब दे सके या प्रोसीडिंग में जो है अपना जवाब दे सके, तो सी के पास इतना टाइम नहीं रहता क्योंकि वो बहुत ज़्यादा बिजी रहता है अपने बिजनेस में। तो क्या ऐसा हो सकता है कि सी ए से ये कहे या बी से ये कहे कि मैं तो कोर्ट नहीं आ पाऊँगा उस डेट पर, जो भी डेट लगी होती है, जो भी जब भी अपीयर होना पड़ता है, या मैं मुकदमे में प्लीड नहीं कर पाऊँगा या फिर प्रोसीडिंग में एक्ट नहीं कर पाऊँगा, तो मेरी जगह पर मैं तुम्हें ये अथॉरिटी दे रहा हूँ कि तुम कोर्ट में अपीयर हो जाना या प्लीड करना या फिर जो प्रोसीडिंग है उसमें कोई भी एक्ट करना। तो क्या ऐसा हो सकता है? या फिर ऐसा करने पर क्या कोर्ट जो है ये मान लेगी कि जो ए है जो अपीयर हुआ है कोर्ट के अंदर और उसने अपनी अपीयरेंस दाखिल करी है और साथ में वो क्या सी की भी अपीयरेंस भी दाखिल कर सकता है अपने थ्रू, कि कोर्ट ये समझे कि ए अपीयर हो गया है तो मतलब सी भी अपीयर हो गया है, तो क्या कोर्ट ऐसा अलाउ कर सकती है? देखिए इसका जो आंसर है वो है order one, civil procedure code के अंदर ऑर्डर वन का जो रूल ट्वेल्व है, बारह, वो यही कहता है कि जिन केसों में एक से ज़्यादा प्लेंटिफ है, अगर एक प्लेंटिफ कोई भी दूसरे प्लेंटिफ को अपनी ये अथॉरिटी देना चाहे कि वो उसकी जगह पर अपीयर हो जाए या प्लीड करे या कोई भी एक्ट करे प्रोसीडिंग में, तो वो ऐसा बिल्कुल कर सकता है। या फिर इसके वाइस वर्सा अगर देखा जाए, डिफेंडेंट, अगर डिफेंडेंट एक से ज़्यादा हैं, उस केस में अगर कोई डिफेंडेंट अपने दूसरे डिफेंडेंट से ये चीज़ अथॉरिटी उसको दे दे कि वो डिफेंडेंट मेरे बिहाफ पर जो है कोर्ट में अपीयर हो या फिर प्लीड करे या कोई भी एक्ट जो प्रोसीडिंग में ज़रूरी है वो वो कर सकता है, तो ऐसी अथॉरिटी वो डिफेंडेंट दे सकता है। और उस केस में कोर्ट ऐसे ही समझेगी जैसे कि वो उसी डिफेंडेंट के मतलब कि थ्रू वो प्लीड किया गया है, वो एक्ट किया गया है या वो ही अपीयर हुआ है। जैसे ए बी सी हमने बात करी थी, ये प्लेंटिफ है, डी डिफेंडेंट है। अगर सी ए को ये अथॉरिटी देता है कि वो उसकी जगह अपीयर हो, प्लीड करे और एक्ट करे या कुछ भी कोई भी अथॉरिटी देता है, तो ए अगर कोर्ट में प्रेजेंट हो रहा है ए की तो प्रेजेंट लगी रही है कि वो अपीयर हो रहा है, उसके साथ साथ वो सी की भी प्रेजेंट लग रही है, क्योंकि वो सी के सी ने उसको अथॉरिटी दे रखी है ए को, तो ए का आना कोर्ट ये मानेगा कि ए की भी प्रेजेंट होगी और सी की भी अपीयरेंस मानी जाएगी। इसी तरह डिफेंडेंट के केस में अगर कोई केस है ए जिसमें प्लेंटिफ है, बी और सी जो है वो डिफेंडेंट है, अगर सी बी को ये परमिशन दे देता है, ये अथॉरिटी दे देता है कि वो उसकी जगह प्रेजेंट हो, अपीयर हो, या फिर प्लीड कर सकता है, या फिर कोई भी एक्ट कर सकता है जो प्रोसीडिंग में, तो अगर बी प्रेजेंट होता है तो इसका मतलब कोर्ट ये समझेगी कि बी भी प्रेजेंट है, बी भी अपीयर है और सी भी अपीयर है। अब कोर्ट जो है ये समझेगी, यही मानेगी कि बी के प्रेजेंट होने पे कि बी भी प्रेजेंट है और सी भी प्रेजेंट है दोनों। पर देखिए ये जो अथॉरिटी देनी पड़ेगी ये उस प्लेंटिफ को या फिर उस डिफेंडेंट को जो अथॉरिटी दे रहा है वो रिटर्न में देनी पड़ेगी, साइन करना पड़ेगा और इसको कोर्ट में उसको फाइल करना पड़ेगा। ये था ऑर्डर वन का रूल ट्वेल्व। इस वीडियो के अंदर इतना ही। Thank you very much.